Good morning everyone. आज मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग सब टॉपिक्स बताऊंगी। कौन से टॉपिक्स है इंटरेस्टिंग टॉपिक्स? ये है magnets. ओके, सो हम बहुत magnets का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? magnets का मतलब होता है चुंबक, है ना। हम बहुत सुनते हैं मैग्नेट, इसमें मैग्नेट लगा है, डोर में मैग्नेट लगाते हैं, है ना। बहुत सारे हमारे पास जैसे टॉयज होता है उसमें भी मैग्नेट लगा रहता है। लेकिन आज हम पढ़ेंगे कि वो मैग्नेट क्यों बोलते हैं, मैग्नेट क्या होता है, उसकी क्या प्रॉपर्टीज होती है, है ना, और उसको किसने डिस्कवर किया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज सबसे पहले हमारा टॉपिक रहेगा कि हमने magnets के बारे में तो बहुत सुना है, तो सबसे पहले सुनेंगे कि magnets का डिस्कवर कैसे हुआ, किसने मैग्नेट को डिस्कवर किया। ठीक है, तो देखो स्टूडेंट्स क्या हुआ था, एक मैग्नीशिया नाम का जगह था। ठीक है, ये अभी की नहीं बता रही, मतलब 500 BC के समय की बात बता रही हूँ। क्या हुआ था, एक मैग्नीशिया नाम का प्लेस था। उस प्लेस में क्या हुआ था, एक शेफर्ड था जिसका नाम क्या था, शेफर्ड यानी जानते हो किसको बोलते हैं, जो भैंस चराते हैं, भेड़ चराते हैं, वो उसको बोलते हैं शेफर्ड। तो वो क्या कर रहा था, अपने माउंटेन्स हिली एरिया में मैग्नीशिया नाम का एक प्लेस था, वहां पर क्या कर रहा था, वो भेड़ बकरी चरा रहा था। ठीक है, फिर क्या हुआ, और वो क्या बोलते हैं, भेड़ बकरी चला रहा था, तो क्या होता है, भेड़ बकरी तो बहुत सारे रहते हैं, वो उसको कंट्रोल करने के लिए एक स्टिक पकड़ रहा था वो, तो वो स्टिक पकड़ के चल रहा था। फिर क्या हुआ कि जब वो चल रहा था तो उसके स्टिक के जो नीचे तरफ क्या था, एक आपको उसके नीचे तरफ क्या था, एक आयरन का रॉड अटैच था, मतलब आयरन लगा हुआ था उसमें, ठीक है, नीचे तरफ पे, है ना। फिर क्या हुआ, जब वो चल रहा था तो चलते चलते अचानक से एक बड़ा सा पत्थर रखा था, ब्लैक स्टोन, ठीक है, उस पे जाके क्या हुआ, उसका जो उसका जो उसने डंडी पकड़ी थी, जो स्टिक पकड़ी थी, वो जाके उस पे चिपक गया। ठीक है, फिर उसने उसको बहुत निकालने की कोशिश की, वो निकला ही नहीं। फिर उसके आसपास में जितने लोग थे उसने भी उसको निकालने की कोशिश किया, बट वो निकल ही नहीं पा रहा था। तब क्या हुआ, तब उसको ये समझ आया, वो जो ब्लैक स्टोन जो था वो एक्चुअली में क्या था, वो आयरन ही था, है ना, आयरन का एक और था। ठीक है, तब उसको ये चीज समझ आया कि आयरन का एक और है और इसकी ये प्रॉपर्टी है कि ये क्या करता है, चिपक चिपक जाता है। ठीक है, तो फिर उसने क्या किया, उस और का नाम क्या कर दिया, उसने उसका नाम रखा, तो नाम क्या रखा, नाम ये रखा, उसने नाम रखा मैग्नेटाइट। क्यों मैग्नेटाइट नाम रखा? क्योंकि जो वो पत्थर था, वो रॉक था, कहाँ मिला, मैग्नीशिया प्लेस में मिला, इसलिए उसका नाम क्या रखा गया, मैग्नेटाइट। क्योंकि मैग्नीशिया प्लेस में क्या हुआ, उसका नाम जिसने किया है उसका नाम मैग्नेस था, और जिस प्लेस में मिला वो प्लेस था मैग्नीशिया, इसलिए उस ओर का नाम क्या रखा, मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट क्या होता है, एक आयरन का ओर होता है, ये एक नेचुरल मैग्नेट होता है। नेचुरल मैग्नेट मतलब जो हमको नेचुरल प्राकृतिक से मिला, तो इसलिए इसको बोलते हैं नेचुरल मैग्नेट। ओके, तो सबसे पहला चीज ये कि हाँ, डिस्कवरी किसने किया, मैंने बताया ना कि एक शेफर्ड था और वो उसने डिस्कवरी इस तरीका से उसका डिस्कवरी हुआ। अब आया दूसरी बात, अब तो हमने जान गया कि वो मैग्नेट था, ठीक है। अब दूसरी क्वेश्चन हमारे दिमाग में आई, पहले तो हमने ये समझ लिया कि डिस्कवरी कैसे हुआ। दूसरी क्वेश्चन ये आती है हमारे दिमाग में, क्या जो मैग्नेट है क्या वो हर चीज को, जितने भी टाइप्स के ऑब्जेक्ट सबको अपने तरफ खींच लेता है क्या, हर कोई उसे जाके चिपक जाता है क्या? अब दिमाग में ये क्वेश्चन आया, ठीक है। तब क्या हुआ, इसके बाद हमने क्या किया, एक जो साइंटिस्ट लोग थे उन्होंने क्या किया, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स रख लिए। अब उसके बगल में मैग्नेट रखा। अब क्या किए, उस मैग्नेट को हर ऑब्जेक्ट के पास ऐसे अट्रैक्ट करने की कोशिश की। तो क्या हुआ, देखा जैसे कहीं पे क्लॉथ था, कहीं पे बुक था, कहीं पे टेबल था, कहीं पे चेयर था, है ना। तो ऐसे ऐसे अलग अलग ऑब्जेक्ट्स रखे। तो देखा क्लॉथ से तो चिपका ही नहीं, है ना। उसने देखा लकड़ी था, लकड़ी से भी नहीं चिपका, है ना। ऐसे करके उसने चेक किया। फिर देखा कि कौन से ऑब्जेक्ट चिपक रहे थे उस मैग्नेट से, देखा कि आयरन की जो भी चीज बनी हुई थी वो चीज उस मैग्नेट से चिपक रहा था, स्टील की जो भी चीज बनी हुई थी उससे वो मैग्नेट क्या हो रहा था, चिपक रहा था। तब उसको ये समझ आया कि जो मैग्नेट है वो किससे चिपक रहा है, आयरन से चिपक रहा है, स्टील से चिपक रहा है, कोबाल्ट है, निकल है, ये सब चीजों से क्या हो रहा है, चिपक रहा है। लेकिन कोई वुड का चीज है, कोई प्लास्टिक है, कोई क्लोथ मटेरियल है, ये सब चीजों से क्या हो रहा है, बिल्कुल भी मैग्नेट नहीं चिपक रहा है। तो उसने इसको क्या किया, इस ऑब्जेक्ट को अलग अलग में डिवाइड कर दिया। एक को बोला कि मैग्नेटिक मटेरियल्स, एक को बोला नॉन मैग्नेटिक मटेरियल। तो मैग्नेटिक मटेरियल्स में कौन से ऑब्जेक्ट्स आएंगे, ऐसा मटेरियल जो क्या करते हैं, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी उसके अंदर कंडक्ट करते हैं, जो मैग्नेट को क्या करते हैं, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। ऐसे मटेरियल्स को मैग्नेटिक मटेरियल्स में रखे गए। नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स में वो मटेरियल्स को रखे गए जिसकी प्रॉपर्टी होती है कि वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट नहीं होता, जैसे कि वुड है, प्लास्टिक है, ये सब क्या होता है, नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं जो क्या करते हैं, मैग्नेट की तरफ बिल्कुल भी कभी अट्रैक्ट नहीं होते हैं। ओके, तो दूसरा क्वेश्चन हमारा क्लियर हुआ। पहला क्वेश्चन था कि डिस्कवरी कैसे हुआ, डिस्कवरी के बाद हमने पढ़ा कि मैग्नेट को, क्या मैग्नेट सारे ऑब्जेक्ट्स पे अट्रैक्ट हो सकते हैं क्या। फिर तीसरा क्वेश्चन आया अब कि मैग्नेट जो होते हैं कितने टाइप्स के होते हैं, दो टाइप्स के, दो टाइप्स होते हैं, एक नेचुरल होता है, एक आर्टिफिशियल। तो नेचुरल magnets वो magnets होता है जो हमको नेचर से मिला, जैसे हमने पढ़ा मैग्नेटाइट, है ना, तो मैग्नेटाइट हमको नेचर से मिला था, ये प्राकृतिक से मिला। अब एक होता है आर्टिफिशियल मैग्नेट। आर्टिफिशियल magnets का मतलब होता है स्टूडेंट्स, आर्टिफिशियल का मतलब जो इसको कौन बनाता है, इंसानों द्वारा बना जाता है, है ना। तो जो इंसानों द्वारा बनाता है ये मैग्नेट को बोलते हैं उसको हमारा आर्टिफिशियल मैग्नेट, जिसको हम बनाते हैं।
है ना, ह्यूमन बींग्स जो बनाते हैं, तो उसमें भी अलग अलग टाइप्स के मैग्नेट होते हैं। जैसे एक होता है बार मैग्नेट। बार मैग्नेट का मतलब होता है जैसे हम कोई चॉकलेट्स खाते हैं, जैसे मंच खा रहे हैं, तो मंच एक क्या होता है, बार शेप में होता है, तो वैसा मैग्नेट को बोलते हैं बार मैग्नेट, है ना। जैसे सोप होता है, सोप का शेप कैसे होता है, बार फॉर्म में होता है, तो वो होता है बार मैग्नेट, ठीक है। फिर एक रिंग टाइप का होता है, है ना, रिंग टाइप का मैग्नेट होता है। डिस्क टाइप का, डिस्क और रिंग में क्या डिफरेंस है? रिंग में जो है हॉलो नहीं होता बीच में, है ना, और डिस्क में क्या होता है, बीच में हॉलो होता है, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, रिंग टाइप का मैग्नेट, डिस्क टाइप का मैग्नेट, हॉर्स शू टाइप का मैग्नेट। तो ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स बहुत टाइप्स के मैग्नेट होते हैं, है ना। तो हमने तो अब तीसरा टाइप पढ़ लिया कि दो टाइप्स के मैग्नेट, एक आर्टिफिशियल में आता है और एक नेचुरल में आता है। तो आर्टिफिशियल में हमने पढ़ लिया कि ह्यूमन बींग जो बनाते हैं वो आपका आर्टिफिशियल में आते हैं और बहुत टाइप्स के magnets बने जाते हैं, है ना। अब हम लोग पढ़ेंगे इसके बाद कि जो magnets है, अब इसमें क्या होता है। अब हमारा चौथा क्वेश्चन आया कि अब ठीक है, हमको हमारे पास क्या हुआ, हम एक एक्टिविटी परफॉर्म किए। एक्टिविटी क्या परफॉर्म किए, साइंटिस्ट लोग ने एक एक्टिविटी परफॉर्म किया कि क्या किए, बहुत सारे आयरन्स जो थे या पिन्स जो होते हैं, पिन्स जो होते हैं ना हम लोग जो यूज करते हैं, वो पिन्स को क्या किए, पूरे तरह से बिखर दिए। अब बिखेरने के बाद क्या किए, ऊपर से ऐसे जो बार था, जो हमने क्या पढ़ा बार मैग्नेट, उस बार मैग्नेट को ऊपर से ऐसे रख दिए। तो बार मैग्नेट को जब उसने ऊपर में ऐसे रखा तो क्या हुए, जितने भी वो आयरन्स की जो पिन्स थे वो क्या हुआ, पूरा जाके मैग्नेट पे चिपक गया। अब मैग्नेट पे चिपका, तब हमने उसको देखा कि जो मैग्नेट में कहाँ पे वो चिपका है पिन, ऐसा पूरी जगह चिपक रहा है कि किस साइड चिपक रहा है। तब हमने देखा, उसने देखा कि जो उसका एंड साइड था, जो इसका दोनों एंड साइड था, एक बार मैग्नेट के एंड साइड पे क्या हुआ, समझ लो क्या हुआ, एक ये समझ लो एक मैग्नेट का बार मैग्नेट है, इसके ये दो पोल्स है, दो साइड है, तो ये दोनों साइड में क्या हुआ, पूरा जितना आयरन नेल्स था वो इधर भी चिपक गया और पूरा आयरन नेल्स यहाँ पे चिपक गया, और यहाँ पे एक दो ही चिपका था, यहाँ पे पूरा चिपका हुआ था, यहाँ पे पूरा आयरन नेल्स चिपका था और यहाँ पे नहीं चिपका था। तो इससे ये समझ आया कि जो आयरन, जो बार मैग्नेट, कोई भी मैग्नेट होता है, उस मैग्नेट के एंड में क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज रहती है, आयरन की स्ट्रॉन्ग प्रॉपर्टीज होती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होती है कि वो क्या करता है, वहां पे सबसे ज्यादा अट्रैक्शन होता है। तो उसने वहां पर क्या कर दिया, उसको बोल दिया पोल। तो उसने नाम कर दिया कि दो एंड को पोल्स दे दिया। पोल्स में अब दो उसमें डायरेक्शन मेंशन करता है, एक होता है नॉर्थ पोल, एक होता है साउथ पोल। कोई भी मैग्नेट में आप उठा लो, हर एक magnets में पोल्स, विदाउट पोल्स मैग्नेट नहीं होता। उसमें हम लोग नेमिंग करते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा चौथा टाइप था कि हमने कैसे उसमें मतलब जो एक्टिविटी हमने जो परफॉर्म किया, तो इससे ये समझ आया कि जो उसकी प्रॉपर्टी ये होती है कि बीच में बहुत कम अट्रैक्ट होता है, उसके एंड साइड में ज़्यादा अट्रैक्शन होता है। ठीक है, तो ये था आपका चौथा कि पोल्स और मैग्नेट होता है। पोल्स में दो पोल्स होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल, एक होता है साउथ पोल।
अब देखो स्टूडेंट्स, जैसे कि कोई बार मैग्नेट मैंने दिया तो उसमें अगर लिखा हुआ है कि नॉर्थ है साउथ है तो वो तो क्लियर हो जाएगा कि ठीक है ये नॉर्थ पोल है साउथ पोल है। लेकिन उसमें डायरेक्शन कैसे बताते हैं कि कैसे पता चलेगा कि ये नॉर्थ डायरेक्शन है कि ये साउथ डायरेक्शन है, कैसे? अगर नहीं लिखा है, मेरे को खाली एक बार दे दिए और बोले कि आपको इसमें डायरेक्शन भी फाइंड करना है, मतलब मेंशन करना है कि कौन सा नॉर्थ है कौन सा साउथ। तो क्या हुआ, एक एक्टिविटी परफॉर्म किए, क्या किए, एक थ्रेड से बार को बांध दिए। बार को बांधने के बाद उसको चाहे आप क्लॉकवाइज रोटेट कराओ या एंटी क्लॉकवाइज उसको घुमाओ, घुमाने से क्या होता है, दो चाहे आप क्लॉकवाइज भी घुमाओगे चाहे एंटी वो क्लॉकवाइज घुमाओगे, जो वो बार है वो एक ही डायरेक्शन पे आके एक ही जगह पे रुक जाता है, ठीक है। तो क्या होता है, जो उसका नॉर्थ साइड है ना, तो वो क्या होता है ऐसे ऊपर की तरफ फेस करता है और जो साउथ साइड है ना वो नीचे की तरफ फेस करता है, है ना। तो इससे ये समझ आता है कि जो ऊपर साइड, जो जिस साइड, जो जैसे ये बार है, बार का ऊपर साइड का फेस क्या हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा आपका नॉर्थ फेस करेगा और जो नीचे साइड का पोर्शन है वो साउथ फेस करेगा, ठीक है। अब ये तो हो गया अगर उसको आप लोग थोड़ा टिल्ट टाइप में रखोगे, लेकिन समझ लो उसको मैंने कि स्ट्रेट ऐसे रख दिया, स्ट्रेट उसको मैं रस्सी से बांध कर रख दूंगी, तो उसको आप क्लॉकवाइज घुमाओगे ऐसे एंटी क्लॉकवाइज, तो वो टेढ़ा तो ऐसा होगा नहीं, वो तो सीधा ही रहेगा। तब आप कैसे बताओगे कि वो नॉर्थ है कि साउथ है? तब इसके लिए इस एक्टिविटी को सनराइज, जहां पे सन का रेज होता है, जिधर से सूर्य उगता है, तो वहां पर उसको ले जाके रखते हैं। तो हम जैसे फेस कर रहे हैं सनलाइट की तरफ, जहां पे जिधर सन का फेस है, सन किधर से राइज होता है, ईस्ट की तरफ से, तो हम उसी की तरफ फेस कर रहे हैं। तो जब हम उधर की तरफ फेस करेंगे और अपना हाथ ऐसे करेंगे तो इससे क्या होगा, ये समझ आएगा कि हमारा ईस्ट कौन सा है और वेस्ट कौन सा है। तो उसी अकॉर्डिंग पे क्या करेंगे हम, क्या करेंगे उसको रखेंगे और उसके बाद हम मेंशन करेंगे कि हमारा ईस्ट कौन सा है और वेस्ट कौन सा है। तो ये समझ आ जाएगा, क्योंकि हमारा फेस तो ईस्ट की तरफ से रहेगा, तो ईस्ट की तरफ से रहेगा तो ये समझ आएगा कि कौन से तरफ नॉर्थ है कौन से तरफ साउथ है। तो इधर का जो हमारा रहेगा हैंड वो नॉर्थ रहेगा और इधर का रहेगा वो साउथ। तो हम उसमें क्या कर सकते हैं, मेंशन करेंगे। समझ आया? तो ये होता है आपका कैसे कि पोल्स में हम लोग, कैसे पोल्स में हमारा नॉर्थ पोल और साउथ पोल हम लोग डिसाइड करते हैं, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन है कि जो पोल्स होते हैं इसमें भी नेचर होते हैं कि जो दो पोल्स होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं या रिपल करते हैं। तो दो सेम पोल्स को अगर साथ में रख दोगे, जैसे ये दो मैग्नेट है और ये दोनों मैग्नेट का जो एंड है वो दो, इधर का ये मैग्नेट का जो एंड है वो नॉर्थ है, इधर का भी नॉर्थ है। तो जो दो सेम साइड के जो दो सेम एंड है जिसका पोल, मतलब दोनों नॉर्थ नॉर्थ है, तो क्या होगा, वो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपल कर देंगे।
लेकिन एक साइड का जो एंड है वो नॉर्थ है और एक साइड का एंड है वो साउथ है, दोनों का जो पोल्स का जो है वो अलग अलग वो का है, डायरेक्शन का है, तो क्या होगा, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेगा। लेकिन अगर दोनों साइड उसका सेम रहेगा, दोनों पोल का साइड सेम रहेगा, मतलब दोनों साउथ साउथ रहेगा या दोनों नॉर्थ नॉर्थ रहेगा, तो क्या करेंगे, वो एक दूसरे को रिपल कर देंगे। लेकिन एक साइड नॉर्थ रहेगा और एक साइड साउथ रहेगा तो क्या होगा, वो दोनों एक दूसरे को क्या कर लेंगे, अट्रैक्ट कर लेंगे। तो ये इसकी प्रॉपर्टी होती है कि दो पोल्स अगर सेम है तो क्या करेंगे, रिपल कर देंगे, लेकिन दो पोल्स अगर अलग अलग है तो क्या करेंगे, उसको क्या करेंगे, अट्रैक्ट कर लेंगे। आप कोई भी बड़ा मैग्नेट ले लो स्टूडेंट्स, अगर उसको बीच से भी काट दोगे तो भी उसमें उस बीच से भी काटोगे, जैसे कि समझ लो ये एक बार मैग्नेट है और ये भी ये नॉर्थ है, समझ लो ये साउथ है, अगर मैंने इसको बीच से काट दिया तो आप ये मत सोचना कि इसका साउथ पार्ट हट जाएगा। जब आप बीच से भी काट दोगे तब भी क्या होगा, जब ये अलग हो गया ये अलग हो गया, तो इसमें भी आपको ये नॉर्थ साउथ हो जाएगा, यहाँ पे भी नॉर्थ साउथ हो जाएगा, समझ आ गया। तो जो कोई भी मैग्नेट बिना पोल्स का नहीं रहता है। Is it clear जो मैंने आपको बताया? ओके, अब हम लोग पढ़ेंगे इसमें आपका नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे magnetic compass. Students magnetic compass ना बहुत सुने होंगे और हमने बहुत टीवी वगैरह में भी देखा है। जैसे हम कोई भी मूवी देखते हैं तो क्या होता है स्टूडेंट, जो शिप पे जो ट्रेवल करते हैं है ना, वो लोग क्या करते हैं, उनके पास रहता है magnetic compass. Magnetic compass में क्या होता है, दो नीडल होते हैं स्टूडेंट्स, एक होता है उसमें जो नॉर्थ डायरेक्शन को शो करता है और एक होता है साउथ डायरेक्शन को शो करता है। जैसे हमारा क्लॉक होता है ना, उसमें तीन क्या होता है, हैंड होते हैं, वैसे ही क्या होता है उसमें भी क्या होता है, लेकिन थ्री हैंड नहीं होते, टू हैंड होते हैं। वन हैंड होता है जो नॉर्थ को शो करता है, वन हैंड होता है जो साउथ को शो करता है, और उस हैंड में ऊपर में ऐसे एन लिखे रहता है और एक में एस लिखा होता है। तो क्या करते हैं स्टूडेंट, जैसे हम रोड पे ट्रैवल कर रहे हैं तो हम तो जान लेंगे कि हमारा डायरेक्शन किधर जाना है, हमको ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ हमको समझ आ जाता है। लेकिन हम कहीं शिप में जा रहे हैं तो क्या होता है, हमको वहां पे रोड नहीं दिखता, तो वहां हम पानी के बीच में रहते हैं, तो हमको अब वहां पे जाना है किसी रास्ते में, तो उसमें उसके लिए क्या करते हैं, जो वॉयज होते हैं जो चलाते हैं वो लोग उस कंपास का यूज करते हैं। तो उससे क्या होता है, उसको देख के उनको ये समझ आ जाता है कि हमको किस डायरेक्शन में जाना है। वो डायरेक्शन शो करता है magnetic compass, कि उसमें नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन शो होता है, तो उससे ये पता चल जाता है कि उसको किधर जाना है, क्योंकि हम तो पूरे पानी के बीच में रहेंगे, हर तरफ पानी पानी दिखेगा, हमको ये नहीं समझ आएगा किधर ईस्ट किधर वेस्ट किधर नॉर्थ किधर साउथ, है ना। तो magnetic compass को क्या करते हैं, ऐसे डायरेक्शन फाइंड करने के लिए उसको यूज करते हैं। उसमें दो हैंड रहते हैं, एक होता है नॉर्थ का, एक होता है साउथ का, जिससे वो क्या करते हैं, ऐसे ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाते हैं, ठीक है, वो मिड पॉइंट से अटैच होते हैं।
समझ है, जैसे घड़ी का क्लॉक होता है ना, वैसे ही उसमें तीन हैंड रहते हैं, एक मिनट, our और सेकेंड, इसमें दो होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, now आपको क्या हुआ, नेक्स्ट हमारा प्रॉपर्टीज, नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे डीमैग्नेटाइजेशन। डीमैग्नेटाइजेशन का मतलब होता है स्टूडेंट, जब कोई भी मैग्नेट जो होता है वो अपनी प्रॉपर्टी लूज कर देता है, अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को लूज कर देता है, वैसे प्रॉपर्टीज को बोलते हैं डीमैग्नेटाइजेशन। डीमैग्नेटाइजेशन का मतलब प्रॉपर्टीज लूज कर देना, अपना मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को लूज कर देना। और ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज कोई भी तरीका से लूज हो सकता है। हो सकता है कि उस मैग्नेट को ज्यादा टाइम के लिए यूज कर लिए, है ना, हो सकता है कि वो magnets को जला दे, हो सकता है कि वो magnets में मतलब ज्यादा उसका जो बार बार उसको किसी चीज से अट्रैक्ट करा दे जाएंगे तो उसके अट्रैक्टिंग जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। तो ऐसा सब सिचुएशन में जब कोई भी मैग्नेट अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को खो देता है तो ऐसा प्रॉपर्टी को बोलते हैं डीमैग्नेटाइजेशन। अब समझ आया? अब इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे यूजेस ऑफ मैग्नेट। अब बताओ स्टूडेंट्स, मैग्नेट जो होता है वो कहाँ कहाँ पे यूज होता है। मैग्नेट जनरली बहुत चीजों में यूज करते हैं, है ना। हम देखते हैं हमारा फ्रिज, जो फ्रिज होता है आपका जो रेफ्रिजरेटर, उसमें क्या होता है, जब हम उसको खोलते हैं, खोलने के बाद अगर हम उसको बंद नहीं करते तो धीरे से क्या होता है, अपने आप ऑटोमेटिक जाके बंद हो जाता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जो उसका जैसे हम फ्रिज को खोलते हैं तो उसमें क्या होता है, उसके साइड में मैग्नेटिक लगी रहती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होती है, उसमें magnets लगे होते हैं। तो वो क्या करता है, जब हम उसको खोलते हैं उसके बाद बंद नहीं करते, वो धीरे से क्या करता है, उसको अट्रैक्ट करके अब पूरा बंद हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा स्टूडेंट्स, पूरा जो रेफ्रिजरेटर में जितना भी सामान हमारे रखे हुए हैं, जितने भी वेजिटेबल्स, फ्रूट जो भी हम रखेंगे वो खराब हो जाएगा, है ना। तो इसलिए क्या होता है, उसमें भी मैग्नेट लगा होता है। तो क्या करते हैं, कभी हम जैसे बंद करना भूल जाते हैं तो वो अपने आप क्या करता है, मैग्नेट अपने तरफ अट्रैक्ट करके डोर को क्लोज कर लेता है, या फिर जब हम बंद करते हैं तो वो तो पूरा चिपक ही जाता है। तो वो सब क्यों होता है, क्योंकि उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होती है और वो लॉक कर लेता है। तो अंदर के जितने भी हमारा जो रहता है एयर, उसको बाहर पास होने नहीं देता। हमारे टॉयज में भी क्या होता है स्टूडेंट्स, magnets लगे होते हैं, है ना। हम बहुत चीजों में हमारा magnets का है यूज होता है, इंडस्ट्रियल वगैरह में भी बहुत जगह पे magnets का यूज होता है। हमारे डोर में भी जो पीछे तरफ हम मैग्नेट लगा के रखते हैं ताकि वो बार बार बंद ना हो, है ना। तो ये जो है magnets का यूजेस होता है। ओके, और कहाँ पे यूज करते हैं हम लोग, एटीएम कार्ड वगैरह में भी मैग्नेट का यूज होता है, क्रेडिट कार्ड, मैग्नेट कार्ड, है ना। और जितने भी मेडिकल सेंटर्स होते हैं उसमें जैसे एमआरआई मशीन होता है, सीटी स्कैन मशीन होता है, ये सब में भी क्या होता है, magnets का आपका यूजेस होता है। तो ये आपका था स्टूडेंट्स magnets के बारे में। हमने पूरा पढ़ा कि magnets का डिस्कवरी कैसे हुआ, कैसे magnets को डिस्कवर किए, किसने magnets को डिस्कवर किया, फिर उसने कैसे पता लगाया कि मैग्नेट किससे किससे अट्रैक्ट होगा, फिर कितने टाइप्स के मैग्नेट होते हैं, फिर magnets में दो पोल्स हम कैसे दे सकते हैं, फिर इसके बाद कैसे किसी डायरेक्शन को फाइंड करने के लिए हमने magnetic compass को फाइंड किया, उसके बाद हमने पढ़ा डीमैग्नेटाइजेशन और एक पढ़ा यूजेस। तो ये हमारा एक पूरा चैप्टर था। I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आया होगा। Have a good day.